अस्सलाम वालेकुम viewers, I am Syed Hasnain and you are watching Syed Hasnain YouTube channel and Facebook page. So guys, आज की इस वीडियो में इंट्रोडक्शन अबाउट HTML के बारे में समझेंगे हम। सो क्लास स्टार्ट करने से पहले आप लोगों की रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के इसको आगे शेयर करें। लाजमी कंप्लीट देखिएगा वीडियो। इंट्रोडक्शन लेते हैं HTML का। HTML stand for hyper text markup language. HTML is the standard markup language for creating web pages. HTML describe the structure of a web page. HTML consists of a series of elements. HTML elements tell the browser how to display the content. HTML के स्टैंड है hyper text markup language. HTML standard markup language है जिससे हम वेबसाइट क्रिएट करते हैं, वेब पेजेस क्रिएट करते हैं। स्ट्रक्चर उसका डिस्क्राइब हुआ हुआ अ वेब पेज, स्ट्रक्चर उसका वेब पेज होता है। HTML consist of a series of elements. HTML elements tell the browser how to display the content. HTML के एलिमेंट्स से हम बताते हैं ब्राउज़र को कि हमारा कंटेंट किस तरह ब्राउज़र पर डिस्प्ले हो। एग्जाम्पल फर्स्ट नंबर पे हमारे पास HTML element. HTML का जो एलिमेंट है वो रूट एलिमेंट होता है। Head element content meta information about the HTML page. HTML page का इंफॉर्मेशन, मेटा इंफॉर्मेशन हम हेड टैग के अंदर रखते हैं। टाइटल, टाइटल बेसिकली टाइटल हमारे पास टॉप पर शो होता है हमारे ब्राउज़र के। फॉर एग्जांपल अगर आप ब्राउज़र के ऊपर फेसबुक इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका फेसबुक का नाम लिखा हुआ होता है, यूट्यूब कर रहे हैं तो यूट्यूब का नाम लिखा होता है। तो इसी तरह जब हम HTML के डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, एक पेज बनाते हैं, तो उसमें हम टाइटल के अंदर अपने वेबसाइट का नाम देते हैं, जो हम वेबसाइट रखते हैं या जिस टाइप की हमारी वेबसाइट है वो हम जो नाम देते हैं, जो हमारा टॉप पर शो होता है टैब के ऊपर ब्राउज़र के, वो नाम हम देते हैं टाइटल के अंदर। The body element define that document body and is a container for all the visible content such as heading, paragraph, images, hyperlink, table, list, etc. अब देखें जो बॉडी, बॉडी के अंदर हम बेसिकली सारा वर्क करते हैं जो हमारे डिस्प्ले होता है हमारा कोड पेज के ऊपर। बॉडी के अंदर हम है ना हाइपरलिंक्स भी यूज़ कर सकते हैं, लिंक्स भी लगा सकते हैं, पैराग्राफ भी लिख सकते हैं, हेडिंग्स भी लिख सकते हैं हम, और इमेजेस भी लगा सकते हैं, टेबल्स भी बना सकते हैं। जब हम आगे समझेंगे इसके बारे में तो आप लोगों को यूज़ करके दिखाऊंगा हेडिंग्स कैसे लिखते हैं, पैराग्राफ कैसे लगाते हैं, इमेजेस, हाइपरलिंक्स, टेबल्स हम कैसे इस्तेमाल करते हैं कंप्लीटली इंशाल्लाह आपको अपकमिंग वीडियोस में मिल जाएगा इसके बारे में भी। अब देखें फिफ्थ पे हमारे पास है H one element define a large heading. H one हमारे पास लार्ज हेडिंग डिफाइन करता है ये। और the P, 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 P means paragraph, P का टैग हमारे पास डिफाइंस अ पैराग्राफ, पी का टैग हमारे पैराग्राफ के लिए यूज़ होता है। अब हम आगे चलते हैं।
नेक्स्ट देखें यहाँ पे आज सिंपल HTML डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट आप जो न्यू हैं उनके लिए, जिन्होंने आज तक यूज़ नहीं किया HTML, तो उनके लिए तो ये न्यू वे होगा HTML के डॉक्यूमेंट को देखना, बिकॉज जो पुराने हैं उन जो मतलब यूज़ कर चुके हैं HTML के टैग वगैरह, तो उन्हें पता है कि HTML की कोडिंग किस तरह होती है और किस तरह करते हैं हम। सो स्टार्ट करेंगे हम अपनी क्लास। आप देख सकते हैं हम यहाँ पे HTML क्लोजिंग और ओपन टैग दोनों है। हेड का भी क्लोज ओपन टैग और क्लोज टैग दोनों है। टाइटल का भी इसी तरह ओपन टैग भी है और क्लोजिंग टैग भी है। इसी तरह बॉडी का भी और एच वन का भी और पैराग्राफ का भी ओपन टैग भी है और क्लोजिंग टैग भी है। What is an HTML element? The HTML element is everything from the start tag to the end tag. देखें स्टार्ट टैग से हमारा जो एलिमेंट होता है वो स्टार्ट होता है। देखिए एच वन यहाँ पे स्टार्ट हुआ और एलिमेंट कंटेंट। अब देखें इसके बीच में हेडिंग टैग जो लिखा हुआ है ये एच वन और एच वन के एंड, देखें एंड टैग और स्टार्ट टैग के बीच में जो लिखा हुआ है वो हेडिंग टैग है। अब बेसिकली अगर हम बॉडी के अंदर है कि हमारे एडिटर के ऊपर एच वन लिखेंगे और क्लोज करेंगे, उसके बीच में जो भी हम टैग लिखेंगे वो हमारे बॉडी के अंदर पेज पे डिस्प्ले होगा। पैराग्राफ का भी यही काम होता है। बी आर बेसिकली ब्रेक करता है हमारी लाइन को। देखें बी आर का ना ही क्लोजिंग टैग है, जस्ट ये स्टार्टिंग टैग है, इसका कोई क्लोजिंग टैग नहीं है, ये एक ही मरतबा यूज़ होता है और ये कोई कंटेंट भी नहीं लेता, जस्ट ये लाइन को ब्रेक करता है। सो, अब हम चलते हैं हमारे एडिटर के ऊपर। मैंने यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस ओपन किया हुआ है। आपके पास जो एडिटर है आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको एडिटर डाउनलोड करना है या उसके बारे में पता करना है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं एडिटर। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास ये है एडिटर नोटपैड प्लस प्लस। इसके ऊपर हम कोडिंग क्या कर सकते हैं, सिंपल HTML की कोडिंग करके दिखाता हूँ आपको मैं। देखें हम लेंगे लेस देन का साइन, फिर हम लिखेंगे HTML, उसके बाद ग्रेटर देन का साइन, सिंपल ये हो गया। उसके बाद हम लेंगे लेस देन, देन देंगे slash HTML, then greater than का साइन देंगे, ये हो गया हमारा HTML क्लोज। देखें वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि HTML का क्लोजिंग टैग भी है और स्टार्टिंग टैग भी है। देखिए स्टार्ट टैग भी हमारे पास HTML का आता है और क्लोजिंग टैग भी आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं HTML का स्टार्ट टैग भी है और क्लोजिंग टैग भी है। सारी कोडिंग हमारी HTML के टैग के अंदर हुई हुई है। सो अगेन चलते हैं हम हमारे एडिटर पर, देन हम कर देंगे इंटर। उसके बाद हम ले लेंगे head tag, H E A D head, उसके बाद इसको भी हम कर देंगे क्लोज। देन इसके बीच में हम देंगे टाइटल। अब हमारा टाइटल आएगा हेड के अंदर, जो हमारे वेब के टैब के ऊपर लिखा हुआ होगा। इसका भी closing tag and closing, open and closing tag दोनों होंगे इसके। अब इसके बीच में लिख देते हैं पेज पेज टैब लिख दिया नाम। Then देखें आ जाएंगे अब हम बॉडी के अंदर। अब हम जो भी काम करेंगे वो सारा बॉडी के अंदर करेंगे। इसके लिए हम ले लेते हैं open tag and closing tag body का। अब देखें अब हमने यहाँ पे बॉडी का टैग ले लिया है। अब जो भी हम कोडिंग, जितनी भी कोडिंग करेंगे सारी कोडिंग हम करेंगे बॉडी के बीच में। अब देखें यहाँ पे हेड के अंदर हमने जस्ट यहाँ पे टाइटल लिया है, ठीक है। अब मेटा इन्फॉर्मेशन वो आपको आगे चल के बताऊंगा, उसके अंदर हम लिंक्स भी लगा सकेंगे, हेड के अंदर स्टाइलिंग भी कर सकेंगे। जब सी एस एस पढ़ेंगे वो तब समझाऊंगा आप लोगों को मैं। अभी बॉडी के अंदर सिंपल सी हम एच वन और एच टू का यूज़ बता, एच वन और पैराग्राफ का यूज़ बता देते हैं आपको। एच वन लिखने के बाद आप देख सकते हैं एच वन हम लिख रहे हैं यहाँ पे। एच वन लिखने के बाद एच वन का भी हमने क्लोजिंग एंड एंड टैग ले लिया। एच वन का भी आप देख सकते हैं open tag and closing tag ले लिया हमने। इसके बीच में हम लिख देते हैं फॉर एग्जांपल हेडिंग वन, यहाँ पे मैंने लिख दिया हेडिंग वन। Then नीचे आता हूँ मैं इंटर करके। अब हम टैग ले लेंगे पैराग्राफ का पी, इसका भी open tag and closing tag. यहाँ पे हम लिख देते हैं माय फर्स्ट वेबसाइट, वेबसाइट या वेब पेज लिख लेते हैं, ठीक है। माय फर्स्ट वेब पेज हो गया। अब हम इसको सेव कराएंगे। देखें हमने अभी डेटा हमारा सेव नहीं करवाया तो हमारा जो डेटा है वो अभी बिल्कुल ब्लैक दिख रहा है इसमें। और जब हम इसको सेव करवा देंगे ना फाइल को, इसको बता देंगे कि ये HTML की फ़ाइल है। एक्सटेंशन भी आप लोग समझ लें, अभी सेव करवा देते हैं, आपको बता देता हूँ। हम इसको सेव करवाएंगे, या तो आप कंट्रोल एस से सेव करवा सकते हैं, कंट्रोल एस दबाने के बाद ऑप्शन आ जाएगा, या फिर आप यहाँ से फाइल में जाके सेव करवा सकते हैं। उसके बाद देखें आप डायरेक्शन बता सकते हैं। मैं डेस्कटॉप पर रख लेता हूँ फाइल को और लिख देता हूँ माय फर्स्ट, माय वेब लिख देते हैं, जो भी आप लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। उसके बाद हम देखें यहाँ पे अगर आप ऐसे सेव करेंगे ना तो आपकी फ़ाइल रन नहीं होगी। फॉर एग्जांपल ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, अभी हम सेव कर लेते हैं इसको HTML। देखें जो भी आप फाइल बनाएंगे उसमें आपने डॉट लगा, कुछ भी नाम दे दिया आपने, उसके बाद डॉट लगाने के बाद आपने HTML लाजमी लगाना है, because अगर आप ये नहीं लगाएंगे तो आपका जो कोड है यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, ये देखें ये जो कोड है ना ये इसी तरह हमारा वेब ब्राउज़र पे शो होगा। अगर आप चाहते हैं सिर्फ आपने ये हेडिंग लिखी है, हेडिंग वन एंड पैराग्राफ लिखा है आपने ये और टाइटल शो हो, तो आपने इसको सेव करवाते टाइम डॉट HTML लाजमी लगाना है, जो भी आप नाम रखें उसके बाद ये डॉट HTML लगाना ज़रूर है। अब हम डायरेक्टली इसको डेस्कटॉप बता के सेव करवा देते हैं। नाउ आप देख सकते हैं कि कलरिंग इसकी हो चुकी है। देखिए HTML open and close tag, head का open and close tag, title का open and close tag, body का open and close tag, H one का भी और पी पैराग्राफ का भी ओपन एंड क्लोज टैग दोनों हैं। अब हमारा डेटा सेव हो चुका है। अब हम रन करते हैं यहाँ से। माई वेब यहाँ पर है, मैंने ओपन किया तो देखें चेंजेस आपको क्या नज़र आई यहाँ पे। देखें पेज टैब, मैंने क्या लिखा था पेज टैब, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप पे लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे page tab. Heading one, heading one मैंने हेडिंग वन, वन के अंदर ये टेक्स्ट लिखा था तो ये हेडिंग वन लिखा हुआ आ रहा है, आप देख सकते हैं। मैंने ये एच वन में लिखा था तो तभी ये हेडिंग वन लिखा हुआ आ रहा है। पैराग्राफ में लिखा था तो माय फर्स्ट वेब पेज जो लिखा था वो हमें यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख सकते हैं। इसमें देखें डिफरेंस भी है। देखें एच वन में हमारा जो टेक्स्ट है बड़ा भी दिख रहा है और ये ज़्यादा डार्क भी दिख रहा है, बोल्ड हुआ हुआ है, और ये देखें बारीक भी दिख रहा है हमारा जो इसमें बोल्ड भी नहीं हुआ हुआ है हमारा टेक्स्ट, और छोटा भी दिख रहा है। इसमें डिफरेंट ये है कि पैराग्राफ में हम पैराग्राफ आपको मालूम है कि कैसे लिखते हैं और हेडिंग हमारी हेडिंग होती है। सो होपफुली आपको वीडियो समझ आ गई होगी, वीडियो इंट्रोडक्शन हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और आगे इसके बारे में पढ़ेंगे, इसके एलिमेंट्स के बारे में, इसके टेक्स्ट के बारे में। काइंडली मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाजमी अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और कमेंट्स करें, और इसको आगे लाजमी व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर शेयर करें। जो फेसबुक पे देख रहे हैं इस वीडियो को लाजमी यूट्यूब चैनल सर्च करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें वीडियोस को, कमेंट्स करें। और जो यूट्यूब पे वॉच कर रहे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके फेसबुक पेज पर जाके फेसबुक पेज को लाजमी लाइक करें और कमेंट्स करें वीडियोस में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।